हेलो गाइज, तो आज के इस शॉर्ट वीडियो में हम लोग कौन सा वीडियो कर रहे हैं, शॉर्ट वीडियो की एक सीरीज कर रहे हैं केमिस्ट्री और बायोलॉजी और फिजिक्स की। तो ये शॉर्ट वीडियो का बायोलॉजी का वीडियो है। तो चलिए देखते हैं इसमें animal classification में देखते हैं कैसे क्या है। तो यहाँ से क्वेश्चन जो टर्म पूछे जाते हैं तो ये आपको एकदम क्लियर होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं, animal classification करते हैं। एनिमल वर्ल्ड, प्राणी जगत, इसी को हिंदी में क्या कहते हैं, प्राणी जगत कहते हैं। किसको, एनिमल वर्ल्ड को। तो ये प्राणी जगत का क्लासिफिकेशन जब करेंगे तो ये किस बेस पे, on the basis of mode of living, on the mode of living के बेस पे क्लासिफिकेशन किया गया है। फर्स्ट पे फ्री लिविंग होगा और सेकंड पे सीडेंट्री, और यहाँ पे सोलिटरी आप देखेंगे, ग्रिगेरियस और कॉलोनियल। तो फर्स्ट पे फ्री लिविंग, फ्री लिविंग क्या होता है, ये डेवलप होता है, डेवलप आर्गन ऑफ लोकोमोशन। और सेडेंट्री का मतलब होता है sessile, maintain a water current. ये सेडेंट्री सिसाइल आपको याद करना है, मेंटेन ए वाटर करंट, एक ही जगह पे वाटर करंट को मेंटेन करता है। सोलिटरी मीन्स अकेला होता है, एक सिंगल होता है। तो ये एकदम टर्म याद होना चाहिए। सोलिटरी मीन्स अकेला होता है, फाउंड एलोन, फाउंड मतलब जो अकेला पाया जाए, जैसे उसका एग्जांपल टेपवार्म और spider. Next gregarious, gregarious means होता है लिविंग इन ग्रुप, ग्रुप में अगर प्रेजेंट होगा तो वो ग्रिगेरियस होगा, but without obligatory interaction, but ये नहीं कि उसके ऊपर डिपेंड ही रहेगा पूर्णतया, ऐसा नहीं है। तो वो होगा लोकस्ट और प्लेनेरिया, जो ग्रुप में रहेगा बट डिपेंडेंट नहीं रहेगा एक दूसरे के ऊपर। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल लोकस्ट और प्लेनेरिया दिया गया है ग्रिगेरियस का, और पूछा भी गया है कि ग्रिगेरियस का एग्जाम्पल बताइए, तो ये आपको लोकस्ट और प्लेनेरिया याद होना चाहिए। नेक्स्ट कॉलोनियल, कॉलोनियल जैसे आप मधु का छत्ता देखे होंगे तो वो कॉलोनी बना के रहती है, live in social group and so obligatory interdependent, और एक दूसरे के ऊपर वो निर्भर करते हैं। तो ये देखिए, जैसे अभी ये जान लीजिए मधु का छत्ता है तो यहाँ लगा रहता है मधु। अगर हम लोग एक मधु को मान लीजिए एक के कोई चीज़ से फेंक के मार दिए तो एक मधु यहाँ से उड़ती है तो सभी उड़ने लगते हैं, डिपेंडेंट रहते हैं एक दूसरे पे। तो हनी भी वा, वास्प हो जाएगा। और टर्माइट, टर्माइट्स मीन्स होता है दीमक जो लग जाती है किसमें, वुड में, लकड़ी में। तो ये होती हैं क्या, ये होती हैं कॉलोनियल। नेक्स्ट एनिमल वर्ल्ड जो हम लोग क्लासिफिकेशन करेंगे हैबिटाट के बेस पे कि वो कहाँ कहाँ पे रहते हैं, इस बेस पे अगर एनिमल वर्ल्ड को क्लासिफाइड किया जाए तो एनिमल, एनिमल हम लोग को कहाँ कहाँ मिलेंगे, एक्वेटिक, एक्वेटिक मीन्स वाटर में मिलेंगे, terrestrial, terrestrial means land, terrestrial ये आपको एकदम क्लियर होना चाहिए। अर्बोरियल, अर्बोरियल मीन्स प्लांट पे मिलेंगे, एरियल मीन्स फ्लाइंग मतलब उड़ते हुए आपको दिखेंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है प्लैंकटोनिक, प्लैंकटोनिक फर्स्ट, नेक्टोनिक और थर्ड बेंथिक, तो ये तीनों पता होना चाहिए। प्लैंकटोनिक मीन्स वो एनिमल्स होते हैं जो सरफेस पे क्या करते हैं, तैरते हैं, उसको क्या कहते हैं, प्लैंकटोनिक। और नेक्टोनिक जो एक्टिवली स्विमिंग करते हैं, क्या करते हैं, तैरते हैं एक्टिव, उसको नेक्टोनिक कहते हैं। और बेंथिक का मतलब होता है जो बॉटम पे रहते हैं, ये देखिए बॉटम पे रहने वाले को बेंथिक कहते हैं। नेक्स्ट टेरेस्ट्रियल में आएंगे। टेरेस्ट्रियल मीन्स होता है लैंड, जो ज़मीन पे रहते हैं। ये देख लीजिए इपीटेरेनियन दिया गया है जो अर्थ सरफेस पे रहते हैं, और सब टेरेनियन दिया गया है सब टेरी टेरेनियन, ये क्या कहते हैं, ये सब टेरेस्ट्रियल फोसीरियल ब्रो ब्राउन, मतलब ये कह रहा है ब्राउन आपको ये क्या बना के रहते हैं सर, ये आपको जैसे ये आप मिट्टी में क्या करते हैं, मिट्टी में गड्ढा खोद लेते हैं या फिर उसी में ये रहने लगते हैं गड्ढे में, तो ये इसको क्या कहते हैं, फोसोरियल या ब्रोइंग। ब्रोइंग मीन्स क्या होता है, आपको ये बिल बनाना मिट्टी में। नेक्स्ट ये देख लीजिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कर्सोरियल। कर्सोरियल उसको कहते हैं एनिमल को जो फास्ट रनिंग, तेज़ी से दौड़ता है, उसको कर्सोरियल कहते हैं। और ये कि ये देख लीजिए ये असेंडिंग से बना है, स्कैंसोरियल बना है। असेंडिंग अगर आपको पता होगा A S C E N D I N G, ascending means होता है क्या, मतलब ऊपर चढ़ना। और डिसेंडिंग अगर यहीं लिख देंगे D E S C E N D I N G, descending means क्या होता है, नीचे आना। और असेंडिंग मीन्स होता है ऊपर। ऐसे याद करिए, ए से ऐड, ऐड ऐसे याद कर लेंगे, ऐड मीन्स जोड़ना होता है, तो असेंडिंग, असेंडिंग से ऊपर जाना, ऐड करना। ऐड कब करोगे, जोड़ोगे कब, जब ऊपर जाओगे। और डिसेंडिंग डी कहीं भी लग गया तो नीचे आना ही होगा, मतलब डी मतलब, अ, उसको रिमूव करना, मतलब नीचे आना, तो ये हो जाएगा। तो यहाँ देख लीजिए स्कंसोरियल लिखा है, वाक वाल्स पे रॉक क्लाइंबर्स, जो दीवार पे और चट्टानों पे चढ़ते हैं उनको क्या कहते हैं, स्कंसोरियल एनिमल कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल दिया गया है, लिजार्ड्स आप देखेंगे जो चमगादड़ जो होती हैं वो, और फ्लाइंग स्क्वायरल जो होती हैं, ये क्या करती हैं, ये स्कंसोरियल एनिमल होते हैं, काफ़ी बार पूछा गया है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे एक्वेटिक वाटर को। ये एक्वेटिक वाटर को हम लोग क्लासीफाई करते हैं किसमें, फ्रेश वाटर में, एस्चुरियन वाटर और लिटरल में और मैराइन वाटर में। ये किसको एक्वेटिक वाटर, एक्वेटिक वाटर को क्या किया गया है, सब क्लास में डिवाइड किया गया है। फ्रेश, फ्रेश वाटर में क्या आता है, लेंटिक आता है, जो स्टैंडिंग वाटर, वाटर में क्या रहते हैं, रुके रहते हैं। और लोटिक, लोटिक होता है, लोटिक का मीन्स जो वाटर में क्या करते हैं, रन करते हैं। और एस्चुरियन वाटर, एस्चुरियन मीन्स जो नदी का किनारा होता है उसी को क्या कहते हैं, एस्चुरियन। जैसे ये देख लीजिए कैटाड्रामस फिश और एनाड्रामस फिश और यूरीहेलाइन, स्टीनोहेलाइन। स्टीनोहेलाइन कहीं पे ये काफ़ी बार ये इकोलॉजी में आप जब पढ़ेंगे तो वहाँ पे स्टीनोहेलाइन और यूरीहेलाइन आपको दिखेगा। स्टीनो मीन्स आप क्या, स्टीनो से आप याद कर लीजिए, नैरो याद कर लीजिए, N A double R O W, narrow means सकरा होता है। और यूरीहेलाइन का मीन्स क्या, वाइड याद कर लीजिए, वाइड मीन्स क्या होता है, चौड़ा होता है। तो यहीं से आपको ये यूरीहेलाइन और स्टीनोहेलाइन। और नेक्स्ट में कैटाड्रामस, कैटाड्रामस और एनाड्रामस ये एक फिश होती है, मछली होती है, शो करती है। कैटाड्रामस से मान लीजिए वो फ्रेश वाटर में रहती है मछली और वो मैराइन वाटर में चली जाएगी तो उसको कैटाड्रामस शो करेगी। और अगर यही फिर मछली मैराइन वाटर से फ्रेश वाटर में आ गया तो एनाड्रामस, एना, एनाड्रामस शो करने लगती है। तो लाइन ये जो कैटाड्रामस एनाड्रामस दिया गया है इसका मीन्स यही होता है कि अगर फ्रेश वाटर में मैराइन वाटर में गई तो कैटाड्रामस, और मैराइन वाटर से फिर फ्रेश वाटर में चली जाए तो एनाड्रामस। इसका एग्जाम्पल भी है, एक मछली शो करती है, हम लोग आगे पढ़ेंगे। पिलेजिक और ये मैराइन वाटर को जब हम लोग क्लासीफाई सब क्लासीफाई करेंगे तो पिलेजिक और बेंथिक। बेंथिक मीन्स होता है जो बॉटम पे रहते हैं, और पिलेजिक मीन्स निरेटिक होती है और ओसेनिक होती है। Live in coastal water have the sea sea bottom पे, तो नेरेटिक और ओसेनिक तो एपीपिलेजिक, मीजोपिलेजिक और बेथापिलेजिक और ये दिया गया है एप्साइलोपिलेजिक। तो ये हो गया, इतना सब इसमें दिया गया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग animal classification में आगे का टॉपिक करेंगे, जो कि वहाँ से भी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। तो ये शॉर्ट वीडियो है तो ज़्यादा वीडियो लॉन्ग नहीं करेंगे। जितने भी स्टूडेंट Nursing Paramedical Pharmacy का 2020 में entrance exam की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर कंप्लीट इसका हम लोग कर रहे हैं, तैयारी करा रहे हैं, जिससे काफ़ी स्टूडेंट का Nursing Paramedical Pharmacy में वह B H U, K G M U, G S B M Kanpur हो या कहीं पे भी आप Nursing Paramedical Pharmacy का entrance exam देने जा रहे हैं तो मेरे चैनल पे इसकी तैयारी कराई जा रही है। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thank you.